क्या रिया ने सुशान सिंग राजपूत के बहुत सारे पैसे खर्च कर दिये थे पुलिस को है अब शक रिया चक्रवती पर क्या है ये पूरा मामला चलिए मैं आपको बताती हूँ सुशान सिंग राजपूत मामले में पुलिस का ऐसा क्लेम है कि वो जल्द ही सुराक तक पहुँच चुकी है और जो एक कड़ी जो मिसिंग थी वो कड़ी शायद अब पुलिस को मिल गई है इसके तहत कहा जा रहा है कि पुलिस कुछ लोग है जिनसे फिर से पूछताच कर रह इसके अलावा 11 तारिक से लेकर 14 तारिक के बीच exactly क्या क्या हुआ था ये सारी बाते सुशान सिंग राजपूत के house help से पूछी गई है इसके अलावा सुशान सिंग राजपूत की बहन से एक बार फिर से पूछताच करने की बात हो रही है और अब पुलिस रिया चक्रवती से एक बार फिर से बात करेगी पुलिस ने इतने लोगों से बातचीत की है और कुछ records खंगाले हैं कुछ documents देखे हैं जिसमें पुलिस को पता चला है कि सुशान सिंग राजपूत का पिछले कुछ समय में काफी पैसा खर्च हुआ है और अब शक्त किया जा रहा है कि ये ज इसमें director थी उनके दो company's में रिया चक्रवती ही नहीं बलकि रिया चक्रवती के भाई भी छिरेक्टर थे जिस बात से सुशान सिंग राजपूत की family खुश नहीं थी कि रिया तो friend है इसलिए director है लेकिन उसके भाई को डिरेक्टर क्यों बनाया गया इसके अलावा कहा गया क इन companies में जो पैसा invest किया है वो पूरा सुशान सिंग राजपूत नहीं किया है रिया और उनके भाई की तरफ से कोई भी पैसा नहीं लगाया गया है और अब पुलिस को ये पता चला है कि सुशान सिंग राजपूत के काफी funds है जो रिया ने use किये हैं तो अब पुलिस रिया स से पूछताच करेगी किन चीजों के लिए ये funds use किये गए सुशान सिंग राजपूत को जानकारी थी इन funds की क्या है और कितना पैसा रिया चक्रवती ने सुशान सिंग राजपूत का use किया था इन सभी मामले में अब एक बार फिर से रिया चक्रवती की पूछताच की सुशान सिंग राजपूत को लेकर भले ही उन्होंने सोशल मीडिया पर सुशान सिंग राजपूत को लेकर एक emotional post ही क्यों नहीं share कर दिया हो लेकिन पूलिस अभी भी रिया चक्रवती के बयानों से satisfied नहीं है आपको बता दे कि पहली बार जब statement लिया था तब भी रिया चक से पता चला और फिर एक बार रिया चक्रवती और उनके भाई शौविक को पूश्टाज के लिए बुलाया गया और अब एक बार फिर से पैसो का मामला सामने आ रहा है जिसके तहत पुलिस रिया से एक बार फिर से बात करेंगी